VK MISHRA PRESENT। हमारे चैनल पर बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं।
जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। यूं ही ज्ञानवर्धक जानकारियाँ प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। आज मैं आपको आज के दैनिक पंचांग के बारे में बताने जा रहा हूं। आज दिनांक 25 नवंबर 2020 दिन बुधवार। बुधवार भगवान गणेश का दिन माना गया है। आज जिनका भी जन्मदिन है उनको उनके जन्मदिन की ढेर सारी शुभकामनाएं। आप सभी भक्तों के ऊपर भगवान गणेश का कृपा सदैव बना रहे। आज कार्तिक माह शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि होगी। अगले दिन सुबह पाँच बजकर बारह मिनट तक। आज एकादशी तिथि होने के कारण आज का एकादशी बहुत ही खास है, क्योंकि आज देव उठान एकादशी, जिसे कि देवोत्थान एकादशी, देव उठनी एकादशी और प्रबोधनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस दिन भगवान विष्णु चार माह योग निद्रा के दौरान आज जागृत होते हैं और आज भगवान विष्णु का शालिग्राम के रूप में माता तुलसी से विवाह कराया जाता है। तो आज का दिन बहुत ही खास है। आज का एकादशी व्रत करने से मनुष्य के सारे पाप और ताप सभी नष्ट हो जाते हैं और उन्हें अनंत गुना पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। आज सूर्योदय सुबह छह बजकर चौदह मिनट और सूर्यास्त शाम चार बजकर उनसठ मिनट। चंद्रोदय यानी कि चंद्रमा उदित होंगे दोपहर दो बजकर बारह मिनट पे और चंद्रास्त यानी कि चंद्रमा अस्त होंगे मध्यरात्रि एक बजकर बयालीस मिनट पे। सूर्य वृश्चिक राशि में रहेंगे और चंद्रमा मीन राशि में। यह हेमंत ऋतु है, अयन दक्षिणायन रहेगा। नक्षत्र की बात करें तो उत्तर भाद्रपद नक्षत्र शाम छह बजकर इक्कीस मिनट तक। दिशाशूल की बात करें तो आज बुधवार दिन होने के कारण आज के दिन उत्तर, पूर्व और ईशान दिशा की यात्रा ना करे, यह लाभकारी नहीं होगा। अगर ज्यादा जरूरी हो घर से बाहर निकलना तो आज बुधवार को तिल या धनिया खाकर घर से बाहर निकले, इससे पहले पांच कदम पीछे चले, फिर अपने गंतव्य की ओर आगे बढ़े। आज बुधवार का दिन भगवान गणेश का दिन माना गया है। भगवान गणेश रिद्धि और सिद्धि के दाता हैं, सभी विघ्नों को हरने वाले हैं और हर प्रकार के सुख को प्रदान करने वाले हैं। तो आज के दिन भगवान गणेश का सच्ची श्रद्धा के साथ व्रत पूजन करे तो यह अनंत पुण्यदायक होगा और लाभकारी होगा। भगवान गणेश को सिंदूर चढ़ाए और उन्हें मोदक का भोग लगाए तो यह लाभकारी होगा।
आज एकादशी तिथि होने के कारण आज के दिन भगवान विष्णु माता लक्ष्मी का पूजन करे, इसे अनंत गुना पुण्य फलों की प्राप्ति होगी। तो आइए जानते हैं आज के शुभ मुहूर्त के बारे में। शुभ मुहूर्त की बात करें तो अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट से सुबह ग्यारह बजकर संतावन मिनट तक। गुली कालम समय होगा सुबह दस बजकर सोलह मिनट से सुबह ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट तक। अब आइए जानते हैं आज के राहु काल समय के बारे में। राहु काल समय के दौरान कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए, यह लाभकारी नहीं होता है। तो राहु काल का समय होगा सुबह ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर संतावन मिनट तक। यह राहु काल का समय होगा। इस राहु काल समय के दौरान कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता है। यह विक्रम संवत 2077 प्रमादी है और शक संवत 1942 सरवरी। तो यह जानकारी आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे इस चैनल पे अगर आप नए हो तो हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं। वीडियो को लाइक और अपने मित्रों के साथ शेयर करें। सुखी रहें और स्वस्थ रहें। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।